Hello friends, welcome to my YouTube channel. और इस वीडियो में हम देखेंगे bank Nifty analysis for tomorrow. तो BankNifty आज अच्छी खासी शॉर्ट कवरिंग के साथ 35,300 पे बंद हुआ है, लगभग 725 पॉइंट गेन के साथ लगभग 2% ऊपर। तो BankNifty <clears throat> फिर से जो है तो आउट परफॉर्म करने लग गए हैं मार्केट को। और यह जो है तो हमने पिछले हफ्ते जो है तो पॉजिटिव क्लोजिंग देखी थी। इस हफ्ते की स्टार्ट हमने पॉजिटिव क्लोजिंग की, पॉजिटिव शुरुआत की है लगभग 700 पॉइंट के रैली के साथ। तो ये एक्सटेंड हो सकती है। यहाँ ऊपर जो है तो 35,650 और उसके बाद में 36,650, ये दो रेजिस्टेंस लेवल है। यहाँ ऊपर जो फर्स्ट है वो है 50 वीक का एवरेज, वो क्रॉस होता है तो हम 36,650 तक भी जा सकते हैं। और मुझे लगता है कि जिस तरह से ये रिवर्सल आया है, हम जो है तो 37,900 के भी लेवल जो है तो मीडियम टर्म में देख सकते हैं, अगर हम ये दोनों एवरेजेस क्रॉस कर लेते हैं तो। वीकली चार्ट पे यहाँ जो है तो क्लियरली रिवर्सल दिख रहा है और हमने जो 100 वीक का जो एवरेज था वहाँ सपोर्ट लेने के बाद यहाँ से अच्छा खासा रिवर्सल दिया है। ऊपर अभी जो है तो कल के शॉर्ट टू मीडियम टर्म के लिए टारगेट रहेंगे 35,650, उसके बाद में 36,650 और लास्ट में जो है तो 37,900 के टारगेट आप BankNifty में एक्सपेक्ट कर सकते हो। नीचे जो सपोर्ट जोन है वो है लगभग 34,500 का। आपको स्टॉप लॉस रखना है लगभग, आपका जो स्टॉप लॉस रहेगा वो थोड़ा सा डीपर रहेगा, वो 33,700 के नीचे रहेगा। तो डिप्स आता है तो आपको बाय करना है with a strict stop loss. अभी देखते हैं डेली चार्ट। तो डेली चार्ट पे आप देख सकते हो कि यहाँ फ्रेश बाय सिग्नल आ चुका है सुपर ट्रेंड पे, और हम जो है तो ओवरसोल्ड रीजन से जो है तो अच्छे खासे बाउंस बैक के बाद अभी जो 200 डेज एवरेज और ऊपर के जो एवरेजेस है उनके तरफ बढ़ रहे हैं। तो यहाँ मल्टीपल रेजिस्टेंसेस है, ये रेजिस्टेंसेस एज अ टारगेट भी काम करेंगे। तो मेजर जो टारगेट मुझे लगता है BankNifty का वो है 36,100 का, और उसके बाद में जो है तो 36,650 का जो टारगेट देखा था हमने एज पर वीकली चार्ट, ये दो टारगेट के लिए आप लॉन्ग कर सकते हो। यहाँ जो है तो आपको डिप्स पे बाय करना है, आपका जो स्टॉप लॉस रहेगा आपको स्टॉप लॉस रखना है लगभग 34,200 के नीचे, और आपका जो डिप्स पे बाय करना है स्टॉप लॉस डिप्स पे अगर आता है जो सपोर्ट लेवल है वो रहेगा लगभग 35,000 और उसके बाद में 34,500 का उन लेवल पे आता है तो आपको बाय करना है। आपको स्टॉप लॉस रखना है 34,200 के नीचे और जो टारगेट बनेगा वो 36,100 का, उसके बाद में 36,650 के टारगेट आपको शॉर्ट टू मीडियम टर्म में देखने को मिल सकते हैं as per daily chart. Daily chart पे भी बाय सिग्नल क्लियरली दिखाई दे रहा है। अभी देखते हैं आवरली चार्ट।
तो आवरली चार्ट पे आप देख सकते हो कि हम जो है तो क्लोजिंग दी है, पिछला वीक का जो हाई था उसके अराउंड हमने क्लोजिंग दी है, तो ये बुलिश साइन है। इसके ऊपर अगर ब्रेकआउट आता है तो हम जाएंगे जो 200 आवर का जो एवरेज है वो 36,050 के अराउंड है, तो उसको टच करने के लिए जाएंगे। तो जो मैंने डेली चार्ट पे हमें जो टारगेट दिख रहा है वो क्लियरली यहाँ आते हुए दिखता है 36,100 का। अगर उसके ऊपर निकलते हैं तो हम ट्राई करेंगे जो CPR है उन लेवल को टच करने की कोशिश करेंगे। तो 37,500 के लेवल तक हम जो है तो BankNifty को जाते हुए देख सकते हैं। यहाँ जो ट्रेड बनता है तो आपको डिप्स पे बाय करना है। आपका जो स्टॉप लॉस रहेगा, अगर आपको छोटा स्टॉप लॉस रखना है तो आपका जो स्टॉप लॉस रहेगा वो 34,700 के नीचे रहेगा। डिप्स पे बाय कीजिए, 35,000 या फिर उसके नीचे बाय करना है, 34,700 के नीचे स्टॉप लॉस, फर्स्ट टारगेट 36,100। उसके बाद में जो है तो मल्टीपल टारगेट्स है, मगर एक मेजर टारगेट जो बनता है वो 37,500 का टारगेट आपको देखने को मिल सकता है इसी हफ्ते में। तो अच्छी खासी शॉर्ट कवरिंग यहाँ ट्रिगर हो सकती है, मगर यहाँ डिप्स पे बाय करना है और स्टॉप लॉस के साथ। या वोलेटिलिटी एट the peak रहेगी क्योंकि विक्स ज़्यादा है तो आपको दोनों तरफ अच्छे खासे मूव देखने को मिलेंगे, तो आपको स्टॉप लॉस के साथ ट्रेड करना है। ऑप्शन ट्रेडर के लिए सलाह रहेगी कि आप जो 35,000 का कॉल ऑप्शन है उस पर फोकस कीजिए, उसको डिप्स पे बाय कीजिए, उसके लिए भी सेम स्टॉप लॉस है। अगर फ्यूचर जो है तो 34,700 के नीचे स्लिप करता है तो उसको उस ऑप्शन में से आपको जो भी लॉस हो रहा होगा वो लेकर निकल जाना पड़ेगा। ऊपर अगर 36,100 या फिर 37,500 के लेवल आते हैं तो उस ऑप्शन में हमें 2x to 4x तक गेन देखने को मिल सकते हैं टिल एक्सपायरी। ये आप वीकली में भी कर सकते हो और मंथली में भी कर सकते हो। वीकली में ज़्यादा रिस्क रहेगा, स्टॉप लॉस ट्रिगर होने की ज़्यादा संभावना रहेगी, मतलब आपको वोलेटिलिटी ज़्यादा झेलनी पड़ सकती है। मंथली में जो है तो आपको आराम से टारगेट मिल सकते हैं, उतने गेंस नहीं दिखेंगे आपको जितने वीकली में होते हैं, मगर वहाँ जो है तो इजीली एंट्री और एग्जिट हो जाता है क्योंकि वॉल्यूम भी ज़्यादा रहता है और लिक्विड रहते हैं वो स्ट्राइक प्राइस, तो इसी वजह से। और यहाँ जो है तो आपको टाइम वैल्यू का भी आपको उसमें जो है तो फ़ायदा मिलेगा। तो हम 35,000 का कॉल ऑप्शन पे फोकस करेंगे। यहाँ आवरली चार्ट, डेली चार्ट और वीकली चार्ट तीनों पे भी बुलिश लग रहा है और ये रिवर्सल है। और यहाँ जो है तो शॉर्ट कवरिंग की वजह से अच्छे खासे शार्प मोमेंटम बिल्डअप होते हुए देख सकते हैं और अच्छे खासे लेवल आपको देखने को मिल सकते हैं। अगर यहाँ दिक्कत ये की है, अगर विक्स जो है तो ठंडा हो जाता है तो यहाँ ऑप्शन में जब थोड़ा सा दिक्कत आ सकती है तो वो आपको एडजस्ट करना पड़ेगा। तो I hope so कि ये जो एनालिसिस है ये आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर कीजिए। अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर आप मेरे साथ लाइव मार्केट में ट्रेड करना चाहते हो with live support and follow up तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ जाकर ज्वाइन कीजिए। And thank you for watching this video.
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.